ये कहानी एक जालिम कौवे की है। जालिम कौवा बहुत निर्दयी था। वो कमजोर पक्षियों को डराकर उनका सारा कीमती सामान छीन लेता।
कमजोर पक्षी, ये बैग छोड़कर भाग जा, वरना तेरे दोनों पंख काट दूंगा। ना ना कौवे जी, मेरे पंख मत काटना, मैं जाता हूँ।
कालू के पास छुरी देखकर वो अकेला अनजान पक्षी सारा सामान छोड़कर भाग जाता है।
क्या होगा इस बैग में, घर जाकर देखता हूँ।
फिर kalukauwa वो बैग लेकर अपने घर चला जाता है।
अरे वाह वाह, कितने सारे रुपए हैं इस बैग में। अब एक महीने के खर्चे की कोई चिंता नहीं।
kalukauwa तो इतने सारे रुपए देखकर बहुत खुश हो रहा था कि तभी उसका दोस्त बिल्लू वहां आता है। कालू जल्दी से वो रुपयों का बैग छिपा लेता है। कालू दोस्त, मुझसे क्या छिपा रहे हो, जरा दिखाओ।
कुछ भी तो नहीं है बिल्लू, भला मैं तुमसे क्या छिपाऊंगा।
बिल्लू वो रुपयों से भरा बैग कालू से छीन कर देख लेता है। अरे कालू, तेरे पास इतने सारे रुपए कहाँ से आए? लगता है कहीं से बड़ी चोरी की है।
नहीं नहीं दोस्त, मैंने रुपए चोरी नहीं किए, बल्कि मैंने तो मेहनत से कमाए हैं।
झूठ मत बोल कालू, तूने कभी मेहनत की है जो अब करेगा? सच सच बता, ये रुपये कहाँ से चोरी किए हैं? फिर kalukauwa अपने दोस्त को सारी बातें बता देता है कि उसने कैसे अनजान पक्षी को धमका कर ये रुपये छीन लिए।
बिल्लू मेरे दोस्त, तू मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, इसीलिए मैंने तुझको बता दिया, पर तू मेरे बारे में किसी को भी मत बताना।
ठीक है कालू, मैं किसी से नहीं कहूँगा, और वैसे भी मैं कौन सा तेरे जंगल के पक्षियों से बातें करता हूँ। इस तरह से kalukauwa अपने पड़ोसियों के सामने अच्छे बनने का नाटक करता और किसी को भी नहीं पता था कि वो कितना जालिम था।
कालू कौवे, तू कितना अच्छा कमा लेता है, ऊपर से घर का काम भी खुद ही करता है। कोई अच्छी सी कौवी देखकर शादी क्यों नहीं कर लेता?
हाँ कालू, अब कब तक तुम घर के काम करोगे, शादी कर क्यों नहीं लेते?
ये दोनों ठीक कहते हैं, मुझे अब शादी कर लेनी चाहिए। इनसे ही शादी कराने की बातें करता हूँ। कालू लगता है शादी के सपनों में खो गया, जो कितनी गहराई से सोच रहा है। हाँ मिट्ठू तोते, मैं सोच रहा हूँ कि कोई अच्छी सी कौवी मिल जाए तो शादी कर लूँ। अगर आपकी पहचान में कोई हो तो मेरी शादी करा दो।
हाँ कालू, तू चिंता मत कर, मैं एक चंपा कौवी को जानता हूँ, तेरी शादी उससे करा दूंगा। फिर कुछ समय बाद कालू की शादी चंपा कौवी से हो जाती है। कालू कुछ दिनों तक तो अच्छे बनने का नाटक कर लेता है, परंतु अब धीरे धीरे कालू की सच्चाई चंपा कौवी के सामने आने लगती है।
कालू जी के ऑफिस बैग में ये चाकू क्या कर रहा है? मैं उन्हीं से जाकर पूछती हूँ। पति जी, आपके बैग में ये चाकू कहाँ से आया? मैंने कितनी बार कहा है मेरे सामान को मत छुआ करो, लेकिन तेरे समझ में कुछ नहीं आता। इधर दो मेरा चाकू। पति जी, मैं तो बस आपका बैग साफ कर रही थी, मुझे ये चाकू मिल गया तो इसमें मेरी क्या गलती? हाँ तो घर में जितना काम है उतना ही करो, फालतू बातों पर ध्यान मत दो।
ऐसे कहकर kalukauwa चाकू लेकर घर से बाहर चला जाता है और देर रात को घर आता है तो उसके चाकू से खून लगा था। खून देखकर तो चंपा कौवी बहुत डर जाती है।
इस चाकू पर खून कहाँ से आया? मुझे तो कुछ ठीक नहीं लगता। मैं सुबह ही कबूतर भैया से बात करूंगी।
ऐसे सोचकर चंपा कौवी अपने घोंसले में सो जाती है। वो अगली सुबह कालू के घर से जाने का इंतजार करती है, परंतु kalukauwa तो घर से बाहर नहीं जाता।
पति जी, आज आप काम पर नहीं जा रहे? नहीं, आज मैं काम पर नहीं जाऊंगा। मैंने काम से छुट्टी ले ली है। मैं अपने दोस्त के साथ कहीं बाहर जा रहा हूँ।
फिर थोड़ी देर बाद कालू कौवे का दोस्त उसे बुलाने के लिए आ जाता है और कालू उसके साथ चला जाता है। वो थोड़ी दूरी पर पहुँचे ही थे कि तभी कालू कौवे को याद आता है।
दोस्त, मैं अपना चाकू तो घर ही भूल आया, अब क्या करूं?
करना क्या है, घर वापस जाओ और चाकू को लेकर आओ, उसके बिना तो हमसे चूहा भी नहीं डरेगा।
ठीक है दोस्त, तुम यहीं रुको, मैं तेजी से उड़ता हुआ घर जाता हूँ और चाकू लेकर आता हूँ।
ऐसा कहकर kalukauwa घर वापस चला जाता है, परंतु घर पर तो उसे चंपा कौवी नहीं मिलती, जो कि कबूतर के घर पर गई हुई थी।
ये चंपा कहाँ चली गई? कबूतर के घर देखता हूँ, शायद वहीं पर गई होगी।
फिर kalukauwa चंपा को देखने कबूतर के घर चला जाता है और चुपके से उन दोनों की बातें सुनता है।
कबूतर भैया, मुझे तो ये कालू कुछ ठीक नहीं लगता।
जैसा आपने मुझे शादी से पहले बताया था वैसा तो कहीं से भी नहीं है।
चंपा कौवी, कालू इस जंगल में काफी समय से रह रहा है और अभी तक मैंने उसके बारे में ऐसी कोई बात नहीं सुनी। अगर आपको कुछ पता चला है तो मुझे बताएं। चंपा कुछ बोलती उससे पहले ही kalukauwa वहां चला जाता है और उससे कहता है,
अरे चंपा जी, आप यहाँ आ गई और मैं आपको पूरे जंगल में ढूंढ रहा था।
चंपा कौवी तो कालू को देखकर बहुत डर जाती है और चुप हो जाती है।
पति जी, आप तो अपने दोस्त के साथ बाहर गए थे, फिर यहाँ कैसे? वो मेरे दोस्त को कुछ जरूरी काम करना था, इसीलिए हम दोनों को वापस आना पड़ा। अब घर चलो, मुझे भूख लगी है।
हाँ हाँ चंपा कौवी, अब घर जाओ और कालू कौवे को भोजन खिलाओ। फिर वह दोनों अपने घर चले जाते हैं। चंपा कौवी तो कालू के लिए भोजन लाती है, परंतु कालू तो मन ही मन सोच में पड़ा था।
अगर मैं आज समय पर ना पहुंचता तो न जाने ये चंपा मेरे बारे में क्या कहती। मुझे इसका कोई इंतजाम करना होगा। पति जी, आपके दोस्त को क्या जरूरी काम था जो रास्ते में से लौटना पड़ा? हाँ हाँ चंपा जी, मैं आपको अभी बताता हूँ। पहले आप जरा मेरा ऑफिस ले जाने वाला बैग तो लाओ, मुझे आपको कुछ दिखाना है।
फिर चंपा कौवी वो बैग कालू कौवे को दे देती है।
चंपा, तुम हमेशा ही मुझसे ये पूछती रहती थी ना कि मैं इस बैग में चाकू क्यों रखता हूँ, तो आज तुम्हें मैं बता ही देता हूँ।
ऐसे कहकर kalukauwa अपने बैग से चाकू निकाल लेता है।
मैंने इस चाकू से न जाने कितने पक्षियों के पंख काटे और कईयों को तो मार भी डाला। मुझे आप पर पहले से ही शक था कि आप कोई गलत काम करते हो, पर आज आपके मुंह से सच सुन भी लिया। आप बहुत बुरे हो। अच्छा है, बहुत अच्छा है जो तुम्हें सच पता चल गया कि मैं बहुत बुरा हूँ। अब ये जानकर खुशी खुशी से मरने के लिए तैयार हो जाओ। नहीं नहीं, आप मुझे नहीं मार सकते, मैं आपकी पत्नी हूँ। मारना तो पड़ेगा ही। मेरे जाते ही उस कबूतर के घर क्यों गई, मेरा सच बताने के लिए?
फिर kalukauwa अपनी पत्नी को चाकू मारने ही वाला था कि तभी कबूतर पुलिस वालों के साथ वहां आ जाता है। पकड़ लो इस कालू कौवे को, पकड़ लो, यही वो दुष्ट है जिसे आप ढूंढ रहे थे।
कालू तो पुलिस को देखकर हैरान रह जाता है। पुलिस कालू से चाकू छीन लेती है और उसे गिरफ्तार कर लेती है।
अरे मैंने क्या किया है जो आप मुझे जेल ले जा रहे हो?
चुप कर जा कालू कौवे, मुझे तेरे बारे में सब पता चल गया। तू अब तक अच्छे बनने का नाटक कर रहा था, पर अब जा जेल में। फिर पुलिस कालू कौवे को अपने साथ ले जाती है और जेल में बंद कर देती है।
कबूतर भैया, आपको कैसे पता चला कि कालू बुरे काम करता है?
आपके घर से जाते ही पुलिस मेरे घर आई। उन्होंने ही मुझे कालू की सच्चाई बताई और मैं समझ गया कि आपकी जान को खतरा है, तो मैं तेजी से उड़ते हुए यहाँ आया।
कबूतर भैया, अगर आज आप समय पर ना आते तो वो जालिम कालू मुझे मार ही देता।
मम्मा, आज मेरी सहेलियों ने फिर से मेरा मजाक उड़ाया। बोल रही थी तेरे काले रंग को देखकर नदी का पानी सूख जाएगा। मेरी प्यारी बेटी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपकी सहेलियों ने आपसे झूठ बोला। चलो मैं आपके साथ नदी पर चलती हूँ। ऐसा कहकर Tuni chidiya अपनी बेटी के साथ नदी पर चली जाती है, जहाँ पर कुक्कू की सहेलियाँ खेल रही थी। क्यों बच्चों, आपने कुक्कू को नदी से पानी क्यों नहीं पीने दिया? आखिर ये भी तो आपकी सहेली है। आज के बाद ऐसा कभी मत करना।
ठीक है आंटी, हम कुक्कू को अपने साथ खिला लेंगे।
फिर Tuni chidiya वहाँ से चली जाती है और कुक्कू भी नदी से पेट भर पानी पीती है।
कुक्कू, कान खोलकर सुन लो, अगर हमारे साथ खेलना है तो पहले हमारे जैसे गोरा बनना होगा। हाँ हाँ कुक्कू, ये तेरा काला रंग हमें जरा भी पसंद नहीं। जा पहले मेरे जैसा गोरा बन के आ, तभी तुझे हम अपने साथ खिलाएंगे।
आप दोनों बहुत बुरी हो, मुझे नहीं खेलना आपके साथ।
नहीं खेलना है तो मत खेलो, पर घर जाकर अपनी मम्मा से मत कहना कि हमने तुझे खिलाया नहीं।
कुक्कू को बहुत बुरा लगता है। वो रोते हुए अपने घर आ जाती है और चुपचाप अपने घोंसले में लेट जाती है। अगर मैं काली न होती तो वो मुझसे कभी ऐसे बातें ना करती, लेकिन मेरे कालेपन की वजह से मेरा बहुत मजाक उड़ाती है। इस तरह से कुक्कू अपने काले रंग को देखकर बहुत उदास होती है और समय बीत जाता है। अब कुक्कू बड़ी हो चुकी थी।
हाय टूनी बहन, आपकी बेटी को देखकर तो मुझे अमावस के चांद की याद आ जाती है, एकदम काला काला।
गोरी बहन, आप तो समझदार और बड़ी हो, फिर भी बच्चों जैसी बातें क्यों करती हो?
गोरी कौवी, आपका रंग भी तो काला है, फिर भी आपको शर्म नहीं आती जो कुक्कू बेटी को अमावस का चांद बोल रही हो। हम कौवे तो होते ही काले हैं, फिर हमें कैसी शर्म। और Tuni chidiya, आप तो काली नहीं हो, फिर इस काली कलूटी बेटी को कहाँ से ले आई? न जाने शादी भी इससे कौन करेगा।
ऐसा बोलकर गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है और दोनों माँ बेटी रोने लगती हैं।
आप दोनों चुप हो जाइए, ये गोरी कौवी तो है ही ऐसी।
रो मत मेरी बेटी, चुप हो जा, मैं आपकी शादी राजकुमार जैसे चिड़े से कराऊंगी। ये गोरी कौवी तो ऐसे ही बोलती है। मम्मा, आप मुझे झूठी तसल्ली ना दें। गोरी आंटी ने क्या गलत कहा? मेरे इस काले रंग को कौन पसंद करेगा? ऐसे कहकर कुक्कू गुस्से में वहाँ से चली जाती है।
टूनी बहन, अब आप भी घर जाएं और देखना मैं कुक्कू बेटी के लिए कोई अच्छे घर का रिश्ता लेकर आऊंगी।
ऐसे बातें कर लूसी कबूतरी अपने घर चली जाती है और अपने पति कबूतर से कहती है,
कबूतर जी, आप अपने दफ्तर में कुक्कू के रिश्ते की बात चलाएं, शायद कोई मेहनती चिड़ा कुक्कू से शादी करने को तैयार हो जाए।
लूसी जी, एक सोनू नाम का चिड़ा है मेरे दफ्तर में, मैं कल जाकर उससे बात करता हूँ। फिर अगली सुबह कबूतर अपने दफ्तर जाता है और सोनू चिड़े से शादी की बातें करता है। सोनू बेटा, मेरी पहचान में एक भोली भाली चिड़िया है, अगर आप कहो तो मैं आपकी शादी की बात पक्की करता हूँ।
कबूतर अंकल जी, क्या वो चिड़िया सुंदर है?
सोनू चिड़े, वो बहुत ही साफ दिल की है और घर के सारे काम अच्छे से संभाल लेती है। आपको लाखों में ऐसी चिड़िया नहीं मिलेगी।
तो ठीक है अंकल जी, मैं कल आपके जंगल आऊंगा और एक नजर उस चिड़िया को भी देख लूंगा।
ऐसे बातें कर वे दोनों अपने अपने कामों में लग जाते हैं और रात को कबूतर अपनी पत्नी को सोनू चिड़े की सारी बातें बताता है।
कबूतर जी, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं अभी टूनी बहन को बता के आती हूँ।
हाँ हाँ लूसी जी, आप Tuni chidiya को बता कर आए, वो थोड़ी बहुत तैयारी कर लेंगी। फिर तेजी से उड़ती हुई लूसी कबूतरी Tuni chidiya के घर जाती है और सोनू चिड़े के बारे में उसे बताती है। लूसी बहन, ये तो बड़ी खुशी की बात है जो कल लड़के वाले मेरी कुक्कू को देखने आ रहे हैं।
ठीक है चिड़िया बहन, अब मैं चलती हूँ। आपको बताने की खुशी में मैंने कबूतर जी को खाना भी नहीं दिया।
ये कहकर लूसी कबूतरी वहाँ से चली जाती है। कुक्कू भी ये बात सुनकर बहुत खुश होती है और अपने घोंसले में सो जाती है और सुबह हो जाती है।
सोनू चिड़ा भी कुक्कू को देखने आ जाता है। सोनू चिड़े, ये हमारी कुक्कू बेटी है जो हमेशा ही बड़ों की इज्जत करती है और घर के सारे काम करने अच्छे से आते हैं। कबूतर कुक्कू की तारीफ किए जा रहा था, लेकिन सोनू चिड़े को तो कुक्कू पसंद नहीं आती और वह कबूतर की बात बीच में काट कर बोल पड़ता है।
कबूतर अंकल जी, मुझे कुक्कू पसंद नहीं है, मैं जा रहा हूँ।
सोनू चिड़े, आप कुक्कू के रंग पर मत जाओ, कुक्कू बेटी बहुत अच्छी है, वो आपके परिवार को हमेशा खुश रखेगी।
नहीं नहीं अंकल जी, चाहे आप कुछ भी कहो, पर मैं काली चिड़िया को अपनी पत्नी नहीं बना सकता।
ऐसे शादी से इनकार कर सोनू चिड़ा वहाँ से चला जाता है और कुक्कू बहुत ही उदास हो जाती है। चिड़िया बहन, आप उदास ना हो, मैं इससे भी अच्छा रिश्ता कुक्कू बेटी के लिए लेकर आऊंगा। फिर उस दिन के बाद कबूतर कई घरानों में कुक्कू की शादी की बात करता है, परंतु कोई भी कुक्कू से शादी करने को तैयार नहीं होता। उसके रंग को देखकर मना कर जाते हैं।
रिश्ते वालों की लाइन लगी रहती है, पर अभी तक इस कुक्कू का रिश्ता नहीं हुआ। मैं तो कहती हूँ चिड़िया बहन, आप कुक्कू को कोई काम सिखा दें जिससे ये अपना गुजारा कर सके।
गोरी कव्वी, आप अपना मुंह बंद रखें, मेरी बेटी की शादी की चिंता ना करें, आप अपने परिवार की चिंता करें। आपका बेटा भी सारा दिन उल्लू के साथ नशा करता है, उस पे भी थोड़ा ध्यान दें। चिड़िया की ऐसी बातें सुनकर गोरी कव्वी चुपचाप वहाँ से चली जाती है। मम्मा, मुझे गोरी आंटी की ये बात बुरी नहीं लगी, मुझे कोई काम तो करना चाहिए जिससे आपको थोड़ा सहारा मिले। मेरी बेटी, आप गोरी की बातों पर ध्यान मत दो, वो तो कुछ भी बोल देती है और मेरे होते हुए आपको काम करने की कोई जरूरत नहीं। नहीं माँ, मैं रिश्ते वालों की नाना सुनकर थक गई हूँ, आप कोई मुझे छोटा मोटा काम करने दें जिससे मैं रिश्ते की टेंशन को भूल जाऊं। टूनी के लाख मना करने पर कुक्कू अपनी मम्मा को मना लेती है और छोटा सा ब्यूटी पार्लर खोल लेती है। कुक्कू को ब्यूटी पार्लर का काम बहुत अच्छे से आता था, इसलिए सारे जंगल में कुक्कू की चर्चा होने लगती है। एक दिन बहुत अमीर पक्षी कुक्कू के पार्लर आती है।
अरे वाह, आपने तो मुझे बहुत ही सुंदर बना दिया। मैं अपनी बेटी की शादी का मेकअप भी तुमसे ही कराऊंगी।
आंटी जी, आपकी बेटी की शादी कब है?
एक हफ्ते बाद है मेरी बेटी की शादी, मैं उसे तुम्हारे पार्लर भेज दूंगी।
ऐसे बातें कर वो अमीर पक्षी वहाँ से चली जाती है। धीरे धीरे एक हफ्ते का समय भी निकल जाता है।
और कुक्कू अमीर पक्षी की बेटी को तैयार करती है।
मम्मा ने सही कहा था, आप मेकअप बहुत अच्छा करती हो।
आप बहुत सुंदर लग रही हो मम्मा, सर पे लगाने वाला फूल खत्म हो गया है, मैं अभी जाकर बाग से तोड़ लाती हूँ। कुक्कू फूल लेने बाग पर चली जाती है। ये तभी एक हवाई मोटर में बैठा हुआ चिड़ा उसके पास आता है।
मैं इस जंगल में पहली बार आया हूँ, तो क्या आप मुझे बता सकती हो कि ये कुक्कू ब्यूटी पार्लर कहाँ है?
चिड़े की ये बात सुनकर कुक्कू को हंसी आ जाती है और वह उसे बताती है, कुक्कू ब्यूटी पार्लर तो मेरा ही है, आपको क्या काम है?
मैं तो अपनी बहन को लेने आया हूँ जो आपके पास तैयार होने के लिए आई हुई है। अब मेरी मोटर में बैठ जाओ, हम साथ ही चलते हैं।
और वह दोनों बातें करते करते पार्लर आ जाते हैं। वो अमीर चिड़ा अपनी बहन को लेकर वहाँ से चला जाता है। कुक्कू तो उस चिड़े के ख्यालों में खोई हुई थी, क्योंकि आज से पहले किसी चिड़े ने उससे प्यार से बातें तक ना की। क्या वो चिड़ा मुझसे शादी करने के लिए तैयार होगा? अरे नहीं नहीं, मैं भी क्या सोचे जा रही हूँ, वो कितना गोरा है और मैं काली। ऐसे सोचते हुए कुक्कू सो जाती है और अगली सुबह वो चिड़ा कुक्कू के घर आता है।
कुक्कू जी, आप मुझे बहुत पसंद आई, क्या आप मुझसे शादी करोगी? बहन जी, भले ही मेरा बेटा विदेश में रहता हो, पर वो अपने संस्कारों को बहुत मानता है। वो आपकी बेटी को हमेशा खुश रखेगा।
अमीर चिड़े की ये बात सुनकर कुक्कू और उसकी माँ बहुत खुश होती हैं और शादी का रिश्ता पक्का कर लेती हैं। फिर कुछ समय बाद कुक्कू की शादी अमीर चिड़े से हो जाती है।